आज मैं आप लोगों को Class 6 वसंत का पाठ संसार एक पुस्तक है, जिनके राइटर जवाहरलाल नेहरू जी हैं, इसका मैं एमसीक्यू पढ़ाने जा रही हूँ। और इससे पहले बच्चों मैं Class 6 वसंत और Class 6 बाल राम कथा का सारा वीडियो बना चुकी हूँ। उसको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और बच्चों आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो पाठ शुरू करते हैं। एमसीक्यू का संसार पुस्तक है, इसका एमसीक्यू देखिए बच्चों, इसमें कुछ अर्थ ग्रहण संबंधी एवं बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर है जो आप एमसीक्यू पढ़ेंगे, याद करेंगे। तो सबसे पहले चैप्टर का कुछ पैराग्राफ है, आप उस पैराग्राफ को पढ़ लेंगे तो क्या होगा, आपको प्रश्नोत्तर जो है एमसीक्यू समझने में आसान हो जाएगा। वैसे आप डायरेक्ट भी याद कर सकते हैं अगर आपके पास समय नहीं रहे और अगर आप पूरा चैप्टर समझ लिए हैं तो डायरेक्ट पढ़ सकते हैं। नहीं, अगर आप थोड़ा सा मेहनत करेंगे कि आप अगर इसको पैराग्राफ को पढ़ लेंगे तो आपको बहुत ही जल्दी एमसीक्यू समझ में आ जाएगा और जल्द ही याद हो जाएगा। तो पहला पैराग्राफ में देखिए क्या है, संसार पुस्तक है, इसका पहला पैराग्राफ है। जब तुम मेरे साथ रहती हो तो अक्सर मुझसे बहुत सी बातें पूछा करती हो और मैं उसका जवाब देने की कोशिश करता हूँ। लेकिन अब जब तुम मसूरी में हो और मैं इलाहाबाद में, हम दोनों उस तरह बातचीत नहीं कर सकते। इसलिए मैंने इरादा किया है कि कभी-कभी तुम्हें इस दुनिया की और उन छोटे बड़े देशों की जो इस दुनिया में हैं छोटी-छोटी कथाएं लिखा करूँ। तो देखिए इसमें क ख ग तीन प्रश्न है। उसके बाद आप डायरेक्ट जो है एमसीक्यू पर चले जाएंगे। ऊपर लिखे गद्यांशों में तुम का प्रयोग किसके लिए किया गया है, तो यह एमसीक्यू में भी आपको आ सकता है। तो इसका उत्तर है तुम का प्रयोग पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपनी पुत्री इंदिरा के लिए किया गया है, किया है। और ख का है मसूरी में कौन है और इलाहाबाद में कौन, उत्तर है ख का कि इंदिरा मसूरी में है और पंडित जवाहरलाल मसूरी में है और जवाहरलाल नेहरू इलाहाबाद में है। गौ का प्रश्न है, लेखक ने छोटी कथाएं, छोटी-छोटी कथाएं लिखने का इरादा क्यों किया? उत्तर, लेखक की पुत्री मसूरी में थी और लेखक इलाहाबाद में रहते थे। जब लेखक उनके साथ रहते थे तब उनकी पुत्री उनसे अनेक बातें पूछा करती थी। अब लेखक अपनी पुत्री के साथ नहीं रहते हैं, इसलिए उन्होंने इस दुनिया के विभिन्न छोटे बड़े देशों के बारे में जानकारी के लिए छोटी-छोटी कथाएं लिखकर उस उन्हें भेजने का इरादा किया। अब देखिए दूसरा पैराग्राफ आप पढ़ेंगे तो आप एमसीक्यू डायरेक्ट चले जाएंगे एमसीक्यू पर। यह तुम जानती ही हो कि यह धरती लाखों करोड़ों वर्ष पुरानी है और बहुत दिनों तक इसमें कोई आदमी न था। आदमियों से पहले सिर्फ जानवर थे और जानवरों से पहले एक ऐसा समय था जब इस धरती पर कोई जानदार चीज न थी। आज जब दुनिया हर तरह के जानवरों और आदमियों से भरी हुई है, उस जमाने का ख्याल करना भी मुश्किल है जब यहाँ कुछ न था। तो देखिए अब एमसीक्यू आ गया, उसको बहु बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर भी कहते हैं, ऑब्जेक्टिव भी कहते हैं। इसमें चार ऑप्शन आप लोगों को रहेगा, एक सही रहेगा, तीन गलत रहेगा। आपको सही ऑप्शन जो है उस पर या तो टिक करना होगा या उत्तर लिखना होगा। तो देखिए क्या है, यह धरती कितनी पुरानी है? क दस हजार वर्ष, ख लाखों करोड़ों वर्ष, ग पचास हजार वर्ष, घ एक करोड़ वर्ष। तो यह धरती कितनी पुरानी है? उत्तर है लाखों करोड़ों वर्ष। तो आप इस पैराग्राफ में पढ़ पढ़ लिए कि यह धरती क्या है, लाखों करोड़ों वर्ष पुरानी है। तो आप जब पैराग्राफ पढ़ लेते हैं तो आपको कितना आसान हो जाता है, आप देख सकते हैं इसमें। दूसरा देखिए, मनुष्य से पूर्व इस धरती पर कौन रहते थे? क जानवर, ख कोई भी नहीं, ग आदि मानव, घ उड़ने वाले प्राणी। तो मनुष्य से पूर्व इस धरती पर कौन रहते थे? उत्तर है क जानवर। तीसरा है, आज धरती पर क्या है? क पशु, ख आदमी, ग विभिन्न जीव जंतु, घ दिए गए सभी। तो आज धरती पर क्या है? तो आप देख सकते हैं आज धरती पर पशु है, आदमी है, ग का विभिन्न जीव जंतु है, तो दिए गए सभी, यह सही रहेगा। अब इसमें है चौथा प्रश्न है, पंडित जवाहरलाल नेहरू अपने पत्र के माध्यम से इंदिरा को क्या समझाना चाहते थे? क अपने देश का इतिहास, ख इस धरती का रहस्य, ग जीव जंतुओं के जीवन के बारे में, घ मनुष्य का धरती पर विकास। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू अपने पत्र के माध्यम से इंदिरा को क्या समझाना चाहते थे? उत्तर है क अपने देश का इतिहास। पांचवा प्रश्न है, पंडित जवाहरलाल नेहरू किस उद्देश्य से अपनी पुत्री इंदिरा को पत्र लिखते थे? तो क इंदिरा के मन की छोटी छोटी शंकाओं को समाप्त करने के लिए, ख अपने उनसे दूर न होने का एहसास दिलाने के लिए, ग छोटे बड़े देशों और विभिन्न प्रकार की जानकारियों को उसे बताने के लिए। तो उपर्युक्त सभी, यह उत्तर होगा पांचवा। अब देखिए तीसरा पैराग्राफ है, तुम इतिहास की किताबों में ही पढ़ सकती हो, लेकिन पुराने जमाने में तो आदमी पैदा ही न हुआ था, किताबें कौन लिखता? तब हमें उस जमाने की बातें कैसे मालूम हो? यह तो नहीं हो सकता है कि हम बैठे बैठे हर एक बात को सोच निकालें।
यह बड़े मज़े की बात होगी, क्योंकि हम जो चीज़ चाहते, सोच लेते और सुंदर परियों की कहानियाँ गढ़ लेते, लेकिन जो कहानी किसी बात को देखे बिना ही गढ़ ली जाए, वह ठीक कैसे हो सकती है? तो इसमें देखिए क का है, इतिहास की किताबें हमें किसका ज्ञान करवाती है? उत्तर है क, इतिहास की किताबें हमें प्राचीन इतिहास का ज्ञान करवाती है। हमारे पूर्वजों के समय का समाज कैसा था, इतिहास की किताबों द्वारा ही जाना जा सकता है। ख का है, प्राचीन इतिहास न मिलने का कारण क्या है? उत्तर है, प्राचीन इतिहास न मिलने का कारण ही भाषा का ज्ञान न होना, क्योंकि लिखित इतिहास तभी सामने आया जब मनुष्य ने लिखने की खोज की और विचारों को लिखित रूप में सहेज कर रखा। गौ का है, जो कहानी अपने आप गढ़ी जाती है वह सत्य क्यों नहीं होती? उत्तर, जो कहानी अपने आप गढ़ी जाती है वह काल्पनिक होती है, उसमें सच के स्वरूप का समावेश नहीं होता, उस पर विश्वास नहीं किया जा सकता। चौथा पैराग्राफ आ गया, अब नीचे आपको एमसीक्यू भी रहेगा। तो देखिए चौथा पैराग्राफ में क्या है, मगर हाल जानने का असली तरीका यह नहीं है कि हम केवल दूसरों की लिखी हुई किताबें पढ़ लें, बल्कि खुद संसार रूपी पुस्तकों को पढ़ें। मुझे आशा है कि पत्थरों और पहाड़ों को पढ़कर तुम थोड़े ही दिनों में उनका हाल जानना सीख जाओगी। सोचो कितने मजे की बात है, एक छोटा सा रोड़ा जिसे तुम सड़क पर या पहाड़ के नीचे पड़ा हुआ देखती हो, शायद संसार की पुस्तक का छोटा सा पृष्ठ हो, शायद उससे तुम्हें कोई नई बात मालूम हो जाए। शर्त यही है कि तुम्हें उसे पढ़ना आता हो। तो देखिए संसार का हाल जानने का असली तरीका कौन है, कौन सा है? उत्तर है क का लेखक का विचार है कि दूसरों की लिखी लिखी हुई पुस्तकों से संसार का हाल नहीं जाना जा सकता। हाल जानने का असली तरीका स्वयं संसार रूपी पुस्तक को पढ़ना है। संसार रूपी पुस्तक को पढ़कर ही सही तरीके से हाल जाना जा सकता है। ख का देखिए क्या है, लेखक को किस बात की आशा है? उत्तर है, लेखक को आशा है कि उसकी पुत्री शीघ्र ही पत्थरों और पहाड़ों को पढ़कर उनका हाल जानना सीख जाएगी। पहाड़ के नीचे या सड़क पर पड़े हुए छोटे से रोड़े से बहुत सी जानकारी, नई जानकारी बातों का पता चल सकता है। गौ का क्या है, एक छोटे से रोड़े से कोई नई बात कैसे मालूम हो सकती है? उत्तर है, एक छोटे से रोड़े से भी कोई नई बात पता चल सकती है यदि उसे पढ़ना आता हो, अर्थात उसकी स्थिति को जानने का प्रयत्न करे तो नई जानकारियां क्या है, हासिल कर सकते हैं। पांचवा है, जब कोई जवान उर्दू, हिंदी या अंग्रेजी सीखने के लिए तुम्हें उसके अक्षर सीखने होते हैं, इसी तरह तुम्हें प्रकृति के अक्षर पढ़ने पड़ेंगे, तभी तुम उसकी कहानी उसके पत्थरों, चट्टानों की किताबों से पढ़ सकोगी।
शायद अब भी तुम उसे थोड़ा थोड़ा पढ़ना जानती हो। जब तुम कोई छोटा सा गोल चमकीला रोड़ा देखती हो तो क्या वह तुम्हें कुछ नहीं बतलाता? यह कैसे गोल चिकना और चमकीला हो गया और उसके खुरदरे किनारे या कोने क्या हुआ? तो क का है, कोई भी जवान अर्थात भाषा कैसे सीखी जाती है? उत्तर क का है, कोई भी जवान अर्थात भाषा अपने शब्दों के आधार पर सीखी जाती है। ख का प्रकृति के अक्षरों से क्या तात्पर्य है? उत्तर है, प्रकृति के अक्षर पत्थर एवं चट्टानों आदि को कहा गया है। ग का एक रोड़ा कैसे सुंदर स्वरूप लेता है? उत्तर है ग, एक रोड़ा चट्टान से अलग होने के बाद इधर उधर घूमता हुआ नदी के जल में लुढ़कता हुआ निरंतर घिसता रहता है, जिससे उसके नोकीले किनारे गोल स्वरूप में बदल जाते हैं और वह सुंदर रूप प्राप्त कर लेता है। अब देखिए छठा पैराग्राफ के नीचे आपको एमसीक्यू आ रहा है। जब तुम कोई छोटा सा गोल चमकीला रोड़ा देखती हो तो क्या वह तुम्हें कुछ नहीं बतलाता? यह कैसे गोल चिकना और चमकीला हो गया और उसके खुरदरे किनारे या कोने क्या हुए? अगर तुम किसी बड़ी चट्टान को तोड़कर टुकड़े टुकड़े कर डालो तो हर एक टुकड़ा खुरदरा और नोकीला होगा। यह गोल चिकने रोड़े की तरह बिल्कुल नहीं होता। फिर यह रोड़ा कैसे इतना चमकीला, चिकना और गोल हो गया? अगर तुम्हारी आंखें देखे और कान सुने तो तुम उसी के मुंह से उसकी कहानी सुन सकती हो। वह तुमसे कहेगा कि एक समय जिसे शायद बहुत दिन गुजरे हो, वह भी एक चट्टान का टुकड़ा था। तो देखिए इसमें बहुविकल्पी आ गया है। किसी छोटे से गोल चमकीले रोड़े से क्या पता चलता है? इसमें है क ख ग घ। क में है वह भी कभी चट्टान का टुकड़ा था। ख उसका स्वरूप धीरे धीरे परिवर्तित हुआ। ग वह गोला चमकीला और चिकना कैसे हुआ? घ दिए गए सभी। तो उत्तर है दिए गए सभी। और दूसरा प्रश्न है, छोटे से गोल चमकीले रोड़ों की कहानी जानने के लिए क्या आवश्यक है? उत्तर है ग, रोड़े की कहानी जानने के लिए आवश्यक है कि हमारी आंखें उसे अच्छी प्रकार देखने में समर्थ हों, कान उसकी कहानी सुन सके, संभव हो तो रोड़े पत्थर के मुंह से उसकी कहानी सुनी जा सकती है। तीसरा प्रश्न है, एक चमकीला चिकना और गोल रोड़ा अपने बारे में क्या कहेगा? उत्तर क है, वह पहले चट्टान का टुकड़ा था, खुरदरा और नोकीला भी था, लेकिन धीरे धीरे समय अनुसार परिवर्तन आने पर वह चमकीला, चिकना व गोल हो गया। चौथा प्रश्न है, यह वक्तव्य नेहरू जी ने इंदिरा जी से क्यों कहा? क वे पत्थर की कहानी सुनना चाहते थे। ख वे पत्थर के चमकीले, चिकने व गोल होने का रहस्य बताना चाहते थे। घ वे यह समझाना चाहते थे कि हालातों और बदलती परिस्थितियों के समक्ष किसी का भी स्वरूप नया मोड़ ले सकता है।
घ, निरंतर संघर्ष सफलता की ओर ले जाती है। तो यह वक्तव्य नेहरू जी ने इंदिरा से क्यों कहा था? इसका उत्तर है, निरंतर संघर्ष सफलता की ओर ले जाती है। पांचवा प्रश्न, यह गद्यांश क्या संदेश देता है? क, निरंतर प्रयासरत रहना चाहिए। ख, रोड़ों की भांति सुंदर व रूप प्राप्त करने हेतु मुश्किलों का सामना करते समय विचलित नहीं होना चाहिए। ग, जब तक सुंदर रूप न मिले आगे बढ़ते रहना चाहिए। घ, कभी भी आने वाली कठिनाइयों से घबराना नहीं चाहिए। तो इसका मतलब है यह गद्यांश क्या संदेश देता है? उत्तर है ख, रोड़े, रोड़ों की भांति सुंदर रूप प्राप्त करने हेतु मुश्किलों का सामना करते समय विचलित नहीं होना चाहिए। तो बच्चों, इसी के साथ पाठ की समाप्ति होती है। आशा है आप लोगों को सारा पाठ अच्छी तरह समझ में आ गया होगा और एग्जाम के लिए तैयार कर लीजिएगा। और बच्चों, आप मेरे चैनल devz nagri को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन बटन है उसे क्लिक कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। कमेंट्स जरूर कीजिएगा कि आपको यह पाठ कैसा लगा। नए पाठ के साथ फिर मैं मिलूंगी बच्चों। धन्यवाद।